पॉलिवुट की सदा बाहर अदाकारा कहनाने वाली रेखा ने कहा है कि वो कभी अदाकारा नहीं बनना चाहती थी उन्हें मार मार कर बनाया गया है भारती मीडिया ने अपनी रेखा का सिद सेयर अदाकारा का माजी का इंटर्विव दुबारा शाय किया जिसमें रेखा का कहना था कि फिल्म इंडूस्ट्री में बिल्कुल भी दिल्चस्पी नहीं थी कम उमरी से ही जबरदस्ती मुझे अदाकारा बनाया गया रिपोर्ट में बताया गया कि रेखा ने सिर्फ तीन साल की उमर से भारत के मुकामी फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखा ताहम उन्होंने बॉलिवूड में तेरा बरस की उमर में डेब्यू किया और फिर देखते ही देखते शोहरत की बुलंदियों पर पहुँच गई अदाकारा ने ये भी कहा था कि जब मंबई आई तो फिल्म इंडस्ट्री के लोगों ने घरवालों से राप्ता किया मुझसे पूछने लगे कि हिंदी फिल्म में काम करोगी तो मैंने मना कर दिया मेरे इंकार के बावजूद उन्होंने मुझे प्रोजेक्ट का हिस्सा बना लिया काम करते हुए छे से साथ साल गुजरे तो मेरी इंडस्ट्री के लिए दिल्चस्पी पैदा हुई रेखा का मजीद कहना था के जबरदस्ती खुद को खेंच कर शूटिंग पर ले जाती थी दो शिफ्ट करना मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था